साल भर में सबसे प्यारा होता है एक दिन सो दुआए हाई फ्रेंज एक मिन्टा मैं लाइट चालो कर देती क्योंकिन आप लोगों कुछ दिखेगा नहीं अभी ठीक है तो यहाँ पर यह पोल के रहे थे तो वहीं लगा के रखा है तो यहाँ पर तो आज है अठरा तारीक है और 11 यानि की नॉवंबर है और आज है इनका बड़े तो मैं अभी जा रही हूँ इनके लिए केक बुक करने के लिए वैसे इनको पता नहीं है नहीं करेंगे बाहर जाकर सिफ होटल में खाना खाएंगे और आजाएंगे और इनको नहीं पता है कि मैं यहाँ पर सप्राइस तयार कर रही हूँ तो सबसे पहले मैं जाओंगी अभी केक बुक करने के लिए क्योंकि मुझे केक बुक करना है पहले और देखते हैं कौन सा क जानवाली हुए फिर देखते हैं कुमें कि मुझे कांटे केक बूख करना है और बलून लेकर हैं पूरा बहुत चीज़ा ही अभी अंधर कपार्ट में निकालन मुझे हैं यहां यहां पर बैसे नहीं परदा जब से लगाया ना तो काफी अच्छी बॉल लगई हमारी ने तो गिरीन कलर बिल्कुल भी अच्छ नहीं लगए और कलर करना है लेकिन देखते हैं कब तो कहोगा तो अभी जो है मैं जारी हूं सबसे पहले बाहर जाओंगी और केक बुकर कराओ इस बाहर जाऊंगी तो खाएद देखते हैं मुल जाएगा तो लेकर आजाएंगे करें रोगए जीए। तो क्यों थावच पलूठेट कि माल र Ragetme को उनोडी जाल है मिल जाएगा तो लेकर आ जाएगे क्योंके दूपर का टैम हो रहा है पता नहीं मिलेगा il D replies नहीं मिलेगा ला कमिना केक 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 के दुकान तो आपर होती है यहांथ केक बुक करे आना है और फिर थोड़ी बहुत चीजे मिलती है वो लेकर आँगे और बाकी तो मैंने सारा घर साफ अगरा कर दिया है और चादर वगएरा भी चेंज कर दी है मैट लगा दिया है पर मैं लिस्ट बना देती कि खाना में क्या क्या बनेंगा अज और देखते हैं कि अज्वरा करते हैं के लिए क्या बनाऊंगे स्पैसल पिछली बार तो मैंने बहुत सारी चीजे बनाई भी इस बार देखूंगे मैं क्या क्या बना वाहूंगी तो चलते हैं और तयारी करते हैं बढ़ाइक कि और आप सब लोग भी कमेंट में विश्क कर दिजेगा तो मिलती हूं आप लोगों से थोड़ी दियर में तो मैं अभी जा रही हूं केक बुक करने और कावय को भी लाने का वक्त हो गया है तो मैंने का उसको भी ले आती हूं साथ के साथ तो केक में बुक करके आ गई थी और कावय को भी लेकर आ गई हूं और कावया आते के साथ इसकी मस्तिया शुरू हो गई है जब स्कूल से जैसे आते हैं और इसको तयार करना वापस से बहुत मुस्किल होता है इधर से बागती रहती है तो यह देखिए वो मस्तिया चाले उसकी तो मैंने का चलिए जब तक टैम होता है तब तक मैं क्या करती खाना बना लेती हुँ मैंने यहां पिस लिए स्हजरूंगी मनें टमाटर कान दा एक मजान के लिए लेबution के उसकी टमाटर कांदा के लोगी मनें बलने उसम मंतिया है और यहां पर थोड़ा सा उसमें टालेती हुए पिस कर यहाँ पर दघी एक्टार मेति की ऐना है दाए नहां यहाँ पर जो पाणने कानदा तो मिर्च मिर्च कराए लिए और बटाएक पैसे मोण हमतए और मेरा हमले अग्याया दो थी घ्रूआ ना na शूरी आ पर हुड़न हो दी आया मेरा दृडिव बेर तो मैं आने के बाद बनाओंगे क्योंकि मुझे जाना है भी केक लाने के लिए तो मैं और कावया हम जा रहे हैं क्योंकि हमने दूपर को ओर किया था और साम का टैम दिया तो उसको हमने का था कि छे शाड़े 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 जाना चाहिए क्योंकि इनका आने का टैम साथ कि क्योंकि बाटकर रहिए तब तक हम बाकी होगा तब तक हम बाकी की तयारिदी होगा और केख को लाकए रटैंगी पर क्योंकि ने तो भार जाना पड़ेगा और टैम हो चुका है चे बच चुके हैं शाम के तो चलिए मैं जा रही हूं कावय भी तयार है यह देखिए कावय एक धम तयार है और अब हम जा रहे हैं तो चलो चलता है मिलते हैं आप लोग से खुड़े तो यहां पर देख सकते ह आप बजने वाले हैं साथ और अभी अभी इनका कॉल आया है कि यह आ रहे हैं तो हमने का चलिए फिर जल्दी जल्दी से घर तयार कर लेते हैं क्योंकि आज यह आज यह आफिस से बहुत जल्दी आ रहे हैं और हमें लगा था कि लेट तक आएंगे तो आराम से सारा काम हो जाएगा अच्छे से तैयारी वगएरा कर लेंगे लेकिन सच कहूं तो तैयारी करने का ज्यादा वक्त नहीं मिला क्योंकि यह आ गए थे बहुत जल्दी तो यहां पर मैं बलून फुगा रही हूं और कावे उनको साइड में रख लिए कावे मेरी मदद कर रही हैं मैंने क कि बलून लगाया है बसकि मने छाइड बालून फॉगरे लगए देकान वागरा नहीं किया मैं पर इस तरीके से यह जलुदी आ गए थे ऑफिस से यह घल्का साइट वह पना घार और आप लोग देख सकते हो कैसा लग रहा है बता सकते हो और इनका बढ़ आज और खाना आदा बन चुका है थोड़ी बहुत चीजे बागी हैं वो मैंने कहा कि बना लूँगी जल्दी से लेकिन हाँ इनके आने से पहले मैंने बना लिया था बस नान बनाना बाकी तह गया थ और तो मैंने सारी चीज़े तैयार करी ली थी तो यहां पर हम जल्दी जल्दी से दोना मावेटी लगे हुए घर कर सजाने में तो यह देखिए यह बॉलना यह परदर लगने के बाद काफी अच्छी लग रही है और यहां कावे की मस्तिया शुरू है देख सकते हैं और यहा अच्छे से इनके लिए बनाया था बस इतना है कि हम इन्हें सप्राइज देना चाहते थे कि यह जब आएं तो हम अच्छे से मतलब इनको सप्राइज देने पता नहों लेकिन जब यह आए तो दर्वाजा गलती से खुला रह गया था और यहां पर देखिए मैं केक लेकर सब्सक्राइज आ गई हूं और अभी सैसा भी सिंपल सा किया इस बार लेकिन इनको तो पसंदी आया तो यहां पर हम पहले आरती करेंगे पिर केक कट करेंगे और यह देखिए आते के साथ इन्होंने मैच लगा दिया है और इनको पूरा ध्यान मैच पर है और अभी देख स नियुक की खरिया लगे साथ खर्यां मेंच जलए पार उस्ण कट कराएंगे और हमें जल्दी घटा तो यह देखिए इनका रासम मलाई के र socs मल्य करेंगे प benefits और हमकाने चाहरे पाइद कट कैट कर बाद फिर ओर handicap कर आएंगे और काना साथ से बारे अरिय यह जल्दी पन और इनका पूरा ध्यान मैच पर है पर हम और यहां पर हम सोच रहते हैं कि तयार होने वाले हैं अच्छी तरीके से लेकिन हम तयार भी नहीं हो पाए अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से और खाना अगरा से बन जाएगा फिर इसके बाद मैं और कावय तयार होएंगे लेकिन यह जल्दी आगए फिर हम तयार भी नहीं हुए और यह देखने हो मैं इसको फोड़ने की खोशिश करी थी पर पता नहीं क्या हुआ शायद यह ख इनके लिए स्पेशल बड़े डीनर जो की मैंने घर परी बनाया है दही और परीर की भाजी गाजर का हल्वा राइता राइस और यह है नान तो चलिए आज का व्लोग यहां तकी मिलती हूं आप लोग से नेक्स व्लोग में एक अच्छे से व्लोग के साथ तब तक के लिए बाइब अपना ख्याल रखेगा और मेरे व्लोग अच्छे लगे तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब कर दीजेगा मिलती हूं जल्दी बाइबाइब